नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। मैं हूं आपके साथ मेघा। इस खास रिपोर्ट में आपसे बात करने वाले हैं राजनीति के अखाड़े में खड़ी देवरानी और जेठानी पर, यानी यहां आपसे बात होगी सीधे तौर पर गांधी परिवार की बहुओं पर। एक बहू है maneka gandhi, दूसरी बहू है sonia gandhi। Maneka Gandhi भारतीय जनता पार्टी के साथ और sonia gandhi ने अपना हाथ दिया कांग्रेस पार्टी को। जैसा कि आप सब जानते हैं, यूं तो हमेशा गांधी परिवार के ये दो हिस्से एक दूसरे के आमने सामने आने से बचते हैं, लेकिन लोकसभा चुनाव 2019 के दरमियान यहां कई बार पार्टी के दो हिस्सों का आमना सामना हुआ। maneka gandhi ने अपने इंटरव्यू में सीधे तौर पर अपनी जेठानी sonia gandhi पर निशाना साधा था और कहा था, दहेज में तो अपने साथ कुछ नहीं लाई थी, फिर आखिर इतनी जायदाद कहां से इन्होंने इकट्ठा कर ली। maneka gandhi के बयानों पर sonia gandhi अक्सर चुप्पी साधे रखती हैं, लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी की सरपरस्ती में maneka gandhi का हाल क्या हो गया है। मेनका का हाल कुछ ऐसा हो गया है, पहले तो उनका मंत्रालय केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी को दे दिया गया और maneka gandhi की झोली को खाली रखा गया। मेनका कह रही थी मैं प्रोटम स्पीकर की रेस में आगे हूं, लेकिन बीते कल प्रोटम स्पीकर maneka gandhi की जगह डॉक्टर वीरेंद्र कुमार को बना दिया गया है। maneka gandhi को धोखा दे दिया गया है। maneka gandhi के इस्तीफे को लेकर राजनीति का बाजार काफी ज्यादा गर्म हो गया है। maneka gandhi अब भारतीय जनता पार्टी से अलग हो जाएंगी, क्योंकि इस पार्टी ने ना सिर्फ उन्हें धोखा दिया बल्कि उनके बेटे वरुण गांधी के साथ भी दगा की है। ना सिर्फ बीजेपी ने उनसे उनका मंत्रालय छीना, उनकी झोली को खाली रखा, बल्कि उनके बेटे वरुण गांधी को भी इस बार किसी तरीके का कोई मंत्रालय नहीं दिया है। अपने आप में बड़ी खबर है। अब maneka gandhi के इस्तीफे पर जेठानी sonia gandhi का हो गया है वार। दरअसल कहा जा रहा था कि maneka gandhi इस्तीफा दे देंगी और कांग्रेस में हो सकता है शामिल हो जाएं, लेकिन sonia gandhi का एक बड़ा बयान इस वक्त सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा चर्चे बटोर रहा है और इस बयान में sonia gandhi कह रही हैं कि ये मेल कभी नहीं होगा, यानी वरुण गांधी और maneka gandhi का मेल कांग्रेस पार्टी के साथ कभी नहीं होगा। इन सब के बीच में ये देखिए जरा कैसा वक्त ने यहां पर रुख अपनाया है, कैसी करवट ली है। जीती हुई पार्टी के साथ maneka gandhi हैं, लेकिन चैन और सुकून उन्हें नहीं मिल रहा, क्योंकि जिस पार्टी के साथ उन्होंने अपना दिल जोड़ा, फिलहाल ये पार्टी उनके साथ दगा कर बैठी। और वहां sonia gandhi, भले ही कांग्रेस पार्टी ने बहुत ज्यादा सीटें नहीं हासिल की हैं। भले ही लोकसभा चुनाव 2019 में कांग्रेस की हार तमाम तरह के दावों के बाद जो हुई है वो शर्मनाक है, लेकिन सोनिया गांधी पहुंच गई है रायबरेली, अपने लोकसभा, अपने संसदीय क्षेत्र रायबरेली पहुंची है सोनिया गांधी रायबरेली की जनता का आभार व्यक्त करने के लिए। तो देख रहे हैं आप, हमेशा जो जीते उसे सुकून और शांति मिले ये जरा भी जरूरी नहीं है। और कहीं ना कहीं maneka gandhi ने जो सोनिया गांधी की संपत्ति पर सवाल उठाया था, उसका जवाब सोनिया गांधी ने ये कहकर दिया है कि कभी गांधी परिवार के इन दो हिस्सों का मेल नहीं होगा, ये मेल असंभव है। हालांकि राजनीति के अखाड़े में कुछ असंभव नहीं है, लेकिन राजनीतिक विश्लेषक के जो है, राजनीतिक विश्लेषक जो है यहाँ पर, वो कहते हैं कि सोनिया गांधी के होते हुए maneka gandhi की राह कांग्रेस पार्टी का तक आना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। देवरानी और जेठानी मुंह खोलकर एक दूसरे पर वार भले ही ना करती हो, लेकिन कहा जा रहा था कि प्रोटम स्पीकर अगर मेनका बन जाएंगी तो सोनिया गांधी से ऊंचा पद उनका हो जाएगा। अब शायद वो दिन कभी maneka gandhi को देखना नसीब ही नहीं होगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने ऐसा ना हो इसके लिए अनजाने में ही सही, लेकिन वीरेंद्र कुमार को प्रोटम जो स्पीकर बनाया है, सोनिया गांधी से उच्च पद पर maneka gandhi नहीं बैठेंगी। यही राजनीति है, यही राजनीति का रुख है, यही राजनीति का अखाड़ा है। यहाँ कब कौन किसे धोखा दे जाए, कौन कब किस पर भारी पड़ जाए और यहाँ रिश्ते कब एक दूसरे के खिलाफ हो जाए, कुछ समझ नहीं पा सकते। फिलहाल ये देवरानी जेठानी की लड़ाई को लेकर आपका मत क्या है, नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। लगातार जुड़े रहिए SPN9news के साथ, रहें अपडेटेड।